नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंस कंपनी का अपडेट लेके आया हूँ और आज का वीडियो में जितने सारे कंपनीज के बारे में चर्चा करूँगा उसके पहले एक ट्रेड, अ, जब बना था तब मैंने आपके साथ वीडियो शेयर किया था और फाइनली वो ट्रेड टारगेट अचीव हो चुके हैं। मेरा जो टारगेट था वो मैं टारगेट बुक कर चुका हूँ। तो किस तरीके से एंट्री बना था और किस तरीके से वो टारगेट बना वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट, लास्ट तक जरूर देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है हिंद पेट्रो, मतलब हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड। देखिए हिंद पेट्रो के ऊपर मैंने ट्रेड, अ, किस बेसिस में लिया वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं चार्ट पैटर्न दिखाऊंगा। तो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स के बारे में चर्चा करूँ तो फाइनली देखिए एक बहुत दिनों के बाद एक क्या बना था, एक कफ विथ हैंडल पैटर्न्स बना था। तो कफ के बाद एक हैंडल पैटर्न बना, छोटा सा हैंडल बना, फाइनली ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी यहाँ पे हुआ था। कंफर्मेशन होने के बाद देखिए धीरे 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 करके क्या किया कंपनी ने, टारगेट को अचीव किया। और टारगेट कोई बड़ा सा टारगेट नहीं हुआ, एक, अ, छोटा सा टारगेट था, छोटा सा भी नहीं कहूँगा, परसेंटेज वाइज दिखाए तो 39% के आसपास टारगेट था। और टारगेट कितने दिन में अचीव हुआ अब वो देखेंगे तो एंटी लेवल से, एंटी लेवल से अगर टारगेट तक देखूँ तो ऑलमोस्ट 49 डेज में, 49 डेज में 39% का गेन दिया। तो एक शानदार तरीके से प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिले हैं। तो मैं जरूर रिक्वेस्ट करूंगा इस कंपनी के ऊपर, आ, जब आप, आप मतलब आपके साथ मैं ट्रेड शेयर किया था तब इस वीडियो को आपने देखे थे तो मुझे जरूर कमेंट्स करके ये लिख कर भेजिए, क्योंकि मुझे भी पता चलेगा कि हाँ आप कितने दिनों तक मेरे साथ जुड़े हुए हैं। तो देखिए जितने सारे नया इन्वेस्टर काम करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर, करके रखिए। ये सारे चीज़ आपको सीखने को जानने को मौका मिला। तो मैंने इसे टेक्निकली चार्ट पैटर्न को देखकर ट्रेड नहीं लिया, मुझे कंपनी के कंफर्मेशन भी चाहिए था और वो मिलेगा फाइनेंशियल डिटेल्स में। तो कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स अगर देखें तो कंपनी इसके देखिए क्वार्टरली जो रिजल्ट है वो ध्यान दीजिएगा, कंपनी के सेल्स एक अच्छा खासा धीरे धीरे करके एक ग्रोथेबल सिचुएशन में देखने को मिला था। और सेल्स बढ़ने के बाद कंपनी के एक्सपेंस बढ़ने के कंट्रोल होने के बाद जो कंपनी पिछले सालों में लॉस था, लॉस किए थे, वो कंपनी इस बार कई गुना ज़्यादा प्रॉफिट किया। तो लॉसेस कंपनी डायरेक्टली प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गया। तो इस कारण के वजह से कंपनी के ऊपर एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिला और यही ग्रोथ के कारण मैंने इस कंपनी के ऊपर ट्रेड लिया। सिर्फ यही कारण नहीं, और भी एक दूसरा कारण है, जो कारण है कंपनी के ऊपर सी डब्ल्यू I P. Company खुद के बिजनेस के ऊपर इस बार 25,400 करोड़ के आसपास पैसा लगाया और उसके साथ साथ कंपनी की जो पिछले बार बोरिंग्स था 70,000 करोड़, वो घट के इस बार 58,000 करोड़।
करोड़ करोड़ के आसपास बना। इसका मतलब कंपनी का बोरिंग्स भी कम हुआ, तो कंपनी का कर्जा कमा सॉरी मतलब कर्जा कम हुआ और सी डब्ल्यू आई पी बढ़ा, तो इसका मतलब कंपनी में एक ग्रोथेबल सिचुएशन आने वाला था। तो इसीलिए मैंने क्या किया, ट्रेड लिया। उसके साथ साथ इन्वेस्टर भी इसके होल्डिंग को बढ़ा चुके थे। तो पिछले सितंबर का क्वार्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए इन्वेस्टर कंटिन्यू खुद का होल्डिंग को लगातार ग्रोथ करते चले जा रहे थे और इस बार एफ I S ने होल्डिंग बढ़ाया, डी एस ने कुछ क्वांटिटी यहाँ पे बेचा। कोई बात नहीं, इस तरीके से बाई सेल तो चलता रहेंगे। और इस कंपनी के मैं अगर लास्ट कुछ फ्यू मंथ्स का डेटा दिखा दूँ तो म्यूचुअल फंड ने जो सेल ऑफ किया वो यहाँ पे आपको दिखेगा, मगर बाकी जो इंस्टीट्यूशन है सॉरी बाकी जो म्यूचुअल फंड ने बाकी मंथ में जो बाइंग किया वो आपको हर मंथ में पॉजिटिवली देखने को मिलेगा। तो टेक्निकली चार्ट पैटर्न इसीलिए मैंने यूज़ किया और एक अच्छा खासा ट्रेड बना था जो मैं ट्रेड आपके साथ भी शेयर किया था। अभी फ़िलहाल के लिए कोई नया डिसीजन नहीं है, जब डिसीजन बनेगा तो मैं आपके साथ जरूर शेयर करूंगा। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है CESC। इसके ऊपर भी मैंने एक ट्रेड लिया था जो फाइनली टारगेट अचीव हो चुके हैं। तो वो ट्रेड किस तरीके से बना था आप ध्यान से देखिएगा इस चीज़ को। तो इस चीज़ को देखेंगे तो आपको सब कुछ पता चलेगा कि किस तरीके से एंट्री और टारगेट बना था। तो अभी देखिए कंपनी के ऊपर जो एंट्री और टारगेट बना था कुछ लंबा सा एक जर्नी था। वो लंबा सा जर्नी में एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल पैटर्न बन देखने को मिला। तो कप विथ हैंडल पैटर्न्स बना और फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ। और मैंने आपको ये भी बताया कि जो हायर लेवल में ब्रेकआउट कंफर्मेशन होते हैं तो इसके लिए आपको एक बार रिट्रेसमेंट चाहिए। तो थोड़ा सा अगर करेक्शन हो तो उसके ऊपर एंट्री बनेगा। तो करेक्शन हुआ और उसके बाद एंट्री बना और धीरे धीरे करके टारगेट को अचीव किया। और टारगेट उतना ज़्यादा बड़ा नहीं, टारगेट नहीं था, फिर भी 39% के आसपास टारगेट था। इस टारगेट को लेने के पीछे इसका भी कारण था। आप देखेंगे कंपनीज के ऊपर जो क्वार्टरली रिजल्ट है वो आप देखेंगे तो सेल्स का ग्रोथ लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। Three three five crore sorry three thousand three hundred crore, three thousand four hundred crore, three thousand nine hundred crore और फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड करोड़। इसका मतलब सेल्स में कभी भी कमी आपको देखने को नहीं मिला। हर साल में कंपनी सेल्स बढ़ाते चले गए, एक्सपेंस को कंपनी कंट्रोल में रखा, उस बेसिस में नेट प्रॉफिट वो भी लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। 387 करोड़ से बढ़ के हो चुके थे 340 करोड़, उसके बाद 319 करोड़, उसके बाद 363 करोड़। तो एक अलग लेवल का प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ देखने को मिले। तो इस अच्छा खासा प्रॉफिट ग्रोथ होने के कारण, इस कारण के वजह से मैंने ट्रेड लिया था। और उसके साथ साथ अगर बैलेंस शीट को भी देखेंगे तो देखिए रिजर्व लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। देखिए एक टाइम कंपनी 5000 रिजर्व से 10000 हो गया था, बीच में फिर से कम हो गया था और उसको फिर से धीरे धीरे करके कंपनी रिकवरी की। और कंपनी की जो बोरिंग्स है वो बीच में 15,000 करोड़ के आसपास बोरिंग्स हो गया था, कर्जा हो गया था, वो कम होकर आज बन चुके हैं करीबन 14,000 करोड़ के आसपास। तो 1500 करोड़ के आसपास कर्जे को कंपनी कम की और खुद के बिजनेस के ऊपर भी अच्छा खासा पैसा लगाया। इस बार करीबन 235 करोड़ के आसपास पैसा लगा चुके हैं। इस सारे कारण के वजह से इस कंपनी के ऊपर भी मैंने क्या किया था, ट्रेड लिया था और फाइनली वो ट्रेड अचीव हो चुके हैं और 39% के आसपास मुझे टारगेट भी मिला।
तो फिलहाल के लिए जो सिचुएशन है कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर, चाहे वो एफ एस हो, चाहे वो डी एस हो, चाहे वो पब्लिक हो, हर किसी के पास इस कंपनी का इन्वेस्टमेंट आपको दिख जाएगा। तो एक बिग पॉजिटिव पॉइंट है इस कंपनी के ऊपर, तो इस बात को आपको याद रखना होगा। बाकी देखिए इस कंपनी के जो लास्ट कुछ फ्यू मंथ्स का डिलीवरी का परसेंटेज दिखा दूँ तो आप डिलीवरी के क्यू फ्यू डेज़ का डिलीवरी का परसेंटेज दिखा दूँ तो कंपनी के ऊपर देखिए अच्छा खासा हाई वॉल्यूम का डिलीवरी देखने को मिला, अराउंड 40 टू 45% के ऊपर। एक अच्छा खासा डिलीवरी का परसेंटेज यहाँ पे देखने को मिले हैं। तो मैं जरूर कहूँगा इस कंपनी के ऊपर एक बिग पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिले हैं। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर क्या राय है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी। देखिए क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में बात करूँ तो इस कंपनी के जो खासियत पॉइंट है वो इस कंपनी केमिकल कंपनी है और केमिकल्स का एक लीडर कंपनी है। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो देखने को मिला वो है इस कंपनी का प्रमोटर। प्रमोटर के पास अच्छा खासा होल्डिंग, उसके साथ साथ इंस्टीट्यूशन के पास भी अच्छा खासा होल्डिंग्स है। ऐसे नहीं कि इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर भरोसा नहीं करते हैं, कंटिन्यूसली देखिए इंस्टीट्यूशन इस कंपनी के ऊपर कंटिन्यू कर रहा है। मान लेता हूँ केमिकल कंपनी के ऊपर आज डिमांड बहुत कम है प्रोडक्ट का, तो इसलिए कंपनी के ऊपर लगातार एक करेक्शन देखने को मिले। फिर भी आपको क्लीन साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर उतना ज़्यादा खराबी परफॉर्मेंस नहीं दिखेगा, क्योंकि प्रॉफिट मार्जिन जो है, नेट प्रॉफिट, वो एक ही रेंज के आसपास है। उतना ज़्यादा प्रॉफिट कम भी नहीं हुआ, उतना ज़्यादा प्रॉफिट ज़्यादा भी नहीं हुआ। तो इस बात को आपको याद रखना है कि कंपनी का जो ग्रोथेबल सिचुएशन है वो आपको यहाँ पे ज़रूर दिख जाएगा। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगा इस कंपनी के ऊपर स्टडी करने के लिए, क्योंकि कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो आपको अच्छा खासा दिखेगा। जैसे रिजर्व लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले, एकदम जीरो डेप्थ कंपनी है, कोई भी कर्जा नहीं है। खुद के बिजनेस के ऊपर देखिए अभी इस साल में कंपनी सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया 139 करोड़। तो एक सबसे ज़्यादा कोई कंपनी अगर खुद के बिजनेस के ऊपर निवेश कर रहे हैं तो उस कंपनी का ग्रोथ होने का चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर टिके हुए हैं। और रही बात टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स का, तो फाइनली देखिए बहुत दिनों के बाद एक कप बना और उसके बाद एक हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ और फाइनली ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी यहाँ पे हो चुके हैं। तो कंफर्मेशन होने के बाद कंपनी क्या क्या रिट्रेसमेंट किया। अभी देखिए मुझे लगता है इस लेवल यहाँ पे स्ट्रांगली रेजिस्टेंस था, उस रेजिस्टेंस सॉरी स्ट्रांगली सपोर्ट था, उस सपोर्ट पे कंपनी क्या बनाया, एक हैमर जैसे पैटर्न क्रिएट किया। तो एक हैमर जैसे पैटर्न अगर कोई भी सपोर्ट में बने तो उसके ऊपर अगर एंट्री होना स्टार्ट हो गया तो एक लंबा जर्नी आपको देखने को मिल सकता है। तो अगर इस कंपनी का एंट्री लेवल से टारगेट तक देखूँ तो 1800 रुपीज़ के आसपास मैं टारगेट लूँगा और मेरा टारगेट रेशियो है 16% के आसपास। तो प्लीज़ इस कंपनी के ऊपर अगर आप एंट्री लेना चाहते हैं तो एक बार आपके ओपिनियन के हिसाब से, आपके रिसर्च के हिसाब से और आपका जो एडवाइज़र है उसके साथ बातचीत करके ही काम करना। कोई भी मेरे तरफ से बाई एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, क्योंकि मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ।
तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है डॉल्फिन ऑफशोर एंटरप्राइजेस लिमिटेड। एक छोटा सा कंपनी है, तो कंपनी ने एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट भी कर दिया, वो है कंपनी का SPLIT का। ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जनवरी कंपनी हर एक के बदले आपको दस शेयर देने वाला है। तो इसको देखकर बहुत सारे लोग खुश हो जाएंगे, मगर मैं कहूँगा इस कंपनी के ऊपर स्टडी करके ही काम करना। कंपनी बहुत शानदार नहीं है, कंपनी एक छोटा सा और एक हाई हाई रिस्की कंपनी है। तो बाकी इस कंपनी के ऊपर आपकी क्या राय है मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।